उन्नीस सौ सैंतालीस में देश के आज़ाद होने के बावजूद कई समस्याएं हमारे देश के भीतर ही मौजूद थी, जिनसे निपटना इतना आसान नहीं था। मसलन भारत जो कई रियासतों में बटा था, उन्हें एक करने में तत्कालीन सरकार को काफी मशक्कत करनी पड़ी थी। इन्हीं में से एक रियासत थी भोपाल, जो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को नहीं बल्कि एक जून उन्नीस सौ उनचास को आज़ाद हुआ था। तत्कालीन गृहमंत्री सरदार पटेल की सख्ती के बाद भोपाल रियासत भी भारत का हिस्सा बना। इसी दिन भोपाल का भारत में विलय हुआ था और पहली बार भोपाल में तिरंगा फहराया गया था। जी हां, दरअसल भोपाल के नवाब हमीदुल्ला खान स्वतंत्र शासन करना चाहते थे, लिहाजा उन्होंने भारत में विलय से इनकार कर दिया और ढाई साल तक भारत सरकार के खिलाफ खड़े रहे। नवाब के कब्जे से भोपाल को छुड़ाने के लिए कई आंदोलन भी हुए और इसमें कई लोगों ने अपना बलिदान दिया। उन्हीं शहीदों की याद में भोपाल गेट का निर्माण किया गया है। इंडिया गेट की तर्ज पर पुराने भोपाल में भी ये विलीनीकरण द्वार बनाया गया ताकि आने वाली पीढ़ियां देश के एकीकरण की दास्तान को जान सके।